नमस्कार, Gayatri jyotish Kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। ज्योतिष शास्त्र या किसी भी शास्त्र में या जो लोक कहावतें होती है उसके अनुसार कई टोटके, कई उपाय ऐसे होते हैं जो कि कमाल कर देते हैं, आपकी मन मांगी मुराद पूरी कर देते हैं। आपके सभी कष्टों में वह कैसे भी हों, अच्छे हों बुरे हों, उनसे आपको मुक्ति दिलाते हैं और आपका बहुत अच्छा समय भी नज़दीक पे लेके आते हैं। कुछ ऐसे चमत्कारी टोटके जो कि प्रसिद्ध भी होते हैं और लोग जिनको आजमाते भी हैं और जो सिद्ध भी होते हैं, ऐसा ही एक सर्वसिद्ध टोटका जो कि शास्त्र में भी जिसका वर्णन है टोटकों में और जो लोक कहावतों में भी बड़ा प्रसिद्धि रखता है, ऐसा ही एक टोटका आपकी मन की मुराद पूरी करने वाला आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हुआ हूँ। देखिए, झाड़ू जिसे हर कोई जानता है, हर घर की वह जरूरत होती है और सबसे बड़ी जरूरत उसकी क्या है जो वह हमें देती है, हमारे घर की सारी गंदगी को वह दूर करती है, सिवाय हमारे शरीर की गंदगी को छोड़कर। तो झाड़ू के बारे में बताया गया है कि इसे लक्ष्मी का प्रतीक भी माना गया। बहुत से लोग, आपने बहुत शास्त्र में पढ़ा होगा कि इसे लक्ष्मी का प्रतीक माना गया है। झाड़ू को संभाल के रखना चाहिए, झाड़ू किसी की नज़र में ना आए जिससे कि घर की लक्ष्मी बनी रहती है। यदि झाड़ू किसी की नज़र में आता है तो घर की लक्ष्मी में छेद हो जाता है कहते हैं, यानी कि उसमें उसका द्वार खुल जाता है और वह निकलने लगती है। तो झाड़ू को इतना महत्वपूर्ण माना गया है, लेकिन हम लोग भूल जाते हैं कि जिस झाड़ू ने हमें इतना सहारा दिया, हमारी इतनी गंदगी जिसने साफ की, जब वह घिस जाता है तो हम उसे कूड़े कबाड़, भंगार यानी कि डस्ट में डाल देते हैं, उसकी कोई इज्जत नहीं रहती है। ये ही हमारा सबसे बड़ा लूज पॉइंट है, हम इन चीज़ों को समझ नहीं पाते। जैसे चप्पल है, हम आपके लिए पूर्व में एक चप्पल का वीडियो लेके आए थे, वो एक ऐसी चीज़ें हैं जिन्होंने हमें सहारा दिया होता है, हमें कष्टों से बचाया होता है, मुसीबतों से बचाया होता है और वो साथ दिया होता है कि जो दूसरा आदमी हमें वो सहारा नहीं दे सकता, कोई दूसरा बिरला मनुष्य नहीं दे सकता, वो सहारा हमें वो देते हैं और अंत में हम उनकी बुरी गत करते हैं। तो वहाँ पर क्योंकि वो एक ऐसा पॉइंट होता है कि जहाँ पर हमारी सभी समस्याएं समाप्त होने वाली होती हैं और वो मौका हमें मिलता है, लेकिन हम उसे भुना नहीं पाते हैं। तो झाड़ू के बारे में बताया गया है, सीधे सीधे पॉइंट पे हम बात करते हैं कि यदि झाड़ू घिस जाए और आप नया झाड़ू ले आए हैं तो उसे कभी भी कूड़े कबाड़ भंगार में ना फेंकें। वो एक चमत्कारी चीज बन चुकी होती है, वह आपके सभी कष्टों से, सभी दुखों से आपको मुक्ति दिला सकती है। आपकी मन मांगी मुराद जिस उद्देश्य से भी आप उस चीज को करेंगे जो अभी हम बता रहे हैं, आपकी मुराद अवश्य ही पूरी हो जाएगी। बताया गया है कि झाड़ू जब घिस जाए तो उस झाड़ू को बुधवार, शुक्रवार, शनिवार के दिन किसी भरी भूरी, यानी कि जिसमें जो कोई बड़ी झाड़ी हो, बड़ा पेड़ हो, जो घना हो, जिसमें कि आप उसे रख दें और वह किसी की नज़र में ना आए, ऐसी किसी हरी भरी झाड़ी के बीच में आप बुधवार, शुक्रवार, शनिवार की सूर्यास्त के बाद, यानी कि साय के समय पे आप उसे डाल दीजिए।
या आप नदी तट पे रहते हैं तो नदी में उसे डुबो दीजिए। उस समय पे वह किसी की नजर में नहीं आना चाहिए। बाद में भले ही कोई उसे देख ले, वो अलग बात है। तो बताया गया है कि यदि आप ऐसा करते हैं तो वो झाड़ू आपके लिए बड़ा चमत्कारिक फलदायी हो जाता है। आप करके देख लीजिएगा, कमाल कर देता है, मन मांगी मुराद पूरी कर देता है व्यक्ति की। जिस उद्देश्य से व्यक्ति उस चीज को करेगा तो वह उसका, उसको प्रतिफल उस चीज में अवश्य ही मिलेगा, क्योंकि यह अत्यंत प्रचलित लोक प्रचलित कहावत भी है और टोटका भी है, और दूसरा शास्त्रों में, टोटके शास्त्र में इसका वर्णन भी है। तो हम आपसे गुजारिश करेंगे कि एक बार, क्योंकि यह स्थिति आपको महीने दो तीन महीने में एक बार अवश्य मिलती है, जो सिंगल रहते हैं छह महीने में मिलती है। देखो मौके को गवाइए मत, एक बार आजमाइए। एक बार में नहीं होता है, बहुत बार ऐसा होता है कि आदमी लगा रहता है कि जबरदस्ती वो करके, दूसरी बार करिए, नेचुरली तौर पे करिए, आपको प्रतिफल आपके हाथ में होगा, हमारे कहने पे नहीं होगा, हमारे मुख में नहीं होगा, हम तो क्या क्या कह सकते हैं, लेकिन प्रतिफल आपके हाथ में होगा। तो मैं, हम उम्मीद करते हैं कि आप इस टोटके को अवश्य ही आजमाएंगे। प्रचलित यह टोटका था, और यदि आप लोगों को यह पसंद आया तो आप इसे लाइक कर सकते हैं, इस वीडियो को, इस वीडियो को आगे बढ़ाकर शेयर कर सकते हैं, नए लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं। हम आपसे एक वादा करते हैं, यदि आप बेल आइकन दबाते हैं तो आपको आपकी लाइफ के लिए ऐसे वीडियो प्राप्त होंगे जो आपको कहीं नहीं मिल सकते हैं। वो वीडियो जो कहीं भी, कभी भी, किसी भी जगह पे आपके काम आ सकते हैं। कोई अन्य चीजें आपका सब साथ छोड़ देंगी, लेकिन Gayatri jyotish Kendra के वीडियो और उनमें बताए गए उपाय टोटके आपका कभी भी साथ नहीं छोड़ेंगे। तो देखिए, अधिक से अधिक लोगों तक भी आप इसे पहुंचा सकते हैं। तो बहुत अच्छी जानकारी के एपिसोड के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।